हेलो फ्रंड्स कश्यात मजेत आज अता पूच्या एपिसोड मदे अपन यूनिट वन मदला टॉपिक फाइव भगना रहोत संख्या दर्शन आणि योग दर्शन हे जी वईदिक कल्चर आणि वईदिक स्कूल उफिलोसोफी अपन शिकतो आए वेधिक कॉरपस आपन शिकतो आए सकत यहां मदला हा शेवट सा भागस्ना रहोत यहां नंतर अपन नन वैदिक फिलोसोफीज कड़े जाणा रहोत तेमोले संख्या दर्शन आणि योग दर्श हे समझों गेनाच आपन परेत्न करूँ मी माग चाही एपिसोड मदे सांगीत ले प्रमाणे यहां बाग देखिल थोड़ासा कठीन आहे पन आपन सुपय भशे समझों गियू आणि जवड़ा आवश्यक आए त्यवड़ाच आपन समझों गियू जेने करूँ आपले ला इसे पन आपिसोड मदे मेते सांगतो आए थैमुएत्या नोटिं गियून तशा पद्वड़ाचं चाहई आपन्योड़ाच तुम्हाला अता, तुमच्या स्वता चाहां नोड़ाच बनवाई है, क्योग धरशन है, संख्या अडि योग धरशन श्योर दोन भागः संख्य चा विचार अपन या अच्छा एपिसोड मदे समझने चा प्रहत्न करना रहोत या दोनी ही सिस्टीम दोन गोश्चीन पसुन सुरू होतात एक मेंजे प्रकूर्ती आडि पूरुश अथा प्रकूर्ती मेंजे पुना तोस भागा है कि इही जी सगली प्रकूर्ती आए अच्छा विचार आए कि कुटेतरी संचालन करनारी एक शक्त एक पावर आए त्याला ते पावर मंटत आणि त्या मोले संख्या स्कूल जाए ते देवाचा अस्तित्व अवर मानने करत नाही योगा स्कूल मात्र देवाचा अस्तित्व मानने करते कि देवाचा अस्तित् आता भाई अता ज्याला नास्थिक का आसा डिडा यह रेगुलर भाशे मदे मनतुस्तो देवाज अस्तित्व जा लाँनाकार भाइजाए जेवाज स्विकारत नाही असा कही वर्ग उस्तो प्रत्यकाची सोताची धारना आये या गटा नी तया गटा वर अपली विच्छ रथो पने ची गरज नाही पन संख्या दर्शनाचा अपना भैस करतो है, अपना भैस करतो है, अपना भैस करतो है, तर ते अभैसा मदे संख्या दर्शन, सांगनारा जो स्कूल आहे, संख्या दर्शन सांगनारी जी विचार धार आहे, ती परमेश्वराच अस्तित्व मान्य करत नाही, और योग दर्शन जाहे, ते मात्र परमे मुल्टिपल चॉइस गोशन अउनी लिहील ॉनी authorized आपलेला महिती नहीं कुणालाज महिती नहीं संख्या दर्शना बदलच सग्यात पहिला लेखन हे इश्वर कृष्ण नावाचा रुशी नी लीला त्याला संख्या कारीका संख्या कारीका नावानी तेम इश्वर कृष्ण या रुशी नी लीलेला संख्या दर्शना बद्दल च लेखन कुठल short answer multiple choice question संख्या करी था संख्या कारी का संख्या कारी का है इश्वर कृष्णा नी लेले पहला लेखन है तेचा मदे 70 वर्स 70 श्लोक तेचा मदे होते 70 काब्वे तेचा मदे होते अणी lucid exposition of संख्या सिस्टिम संख्या दर्शन आचे जी सिस्टिम है तेच सिस्टिम चा अतीशे flow असनार सुन्दर विवेचन बहुत अच्छी तरसे उसे समझाया गया था 70 वर्स उसमें थे 70 श्लोक ये 70 काव्य 70 काव्य उसमें थे और ये कपिल मुनी ने इसका लेखन किया है ऐसा माना गया है लेकिन उसका कोई आधार नहीं है हमारे पास और इश्वर कृष्ण इस रिशी ने संख्या कारी का ये पहला लेखन संख्या दर्शना के अंदर पहला लेखन जो है वो सबसे पहले किया है अब पुरुष और प्रकृति मन्जे का है येसा आर्था पन समझून गयो दूनिया में जो कुछ भी बनता है जो कुछ भी हमें दिखता है जो कुछ भी हम महसूस करते है वो ये दो चीजों से बनता है पुरुष और प्रकृति मैटर और स्पिरिट प्रकुर्ती याने matter और spirit याने पुरुशा याने आत्मा किसी भी चीज़ के matter होते हैं जैसे हमारा शरीर है हमारा शरीर ये प्रकुर्ती है और हमारा spirit याने आत्मा जो है वो पुरुश है समझ में आया है चोटी सी बात है अब जब ये शरीर के अंदर आत्मा है ठीक है तो हमारा शरीर एक पूरी चीज कहलाता है जब शरीर के अंदर से आत्मा निकल जाता है तो उसे मृत्यू कहते है और मृत्यू होने के बाद में इस शरीर का हम कुछ नहीं करते हैं हम रखते नह एक तो दहन करते हैं या दफन करते हैं ठीक है ना दो पद्धति से उस शरीर को पूरी तरह से उसको समाप्त करते हैं हम लोग वो हमारी प्रक्रिया है इसलिए आत्मा ज़रूरी है अब आत्मा जब तक है तब तक हमारा वो जो अस्तित्व है वो है इसलिए matter अब यह हर चीज में यह है कि वो मैटर है और उसका आत्मा है तो यह जिवित ची जो पेड़ है पशू पक्षी प्राणी सब में एक तो मैटर है जिसे शरीर बनता है और दूसरा है स्पिरिट जब वो स्पिरिट खतम हो जाता है तो मैटर का कोई महत्व ने उरता तो यह दोनों जब रहेंगे अब सिफ इस्पिरिट से भी काम नहीं चलेगा देखिए कितना सुन्दर है विचार सुर्फ इस्पिरिट से शरीर में प्रवेश नहीं करता है तब तक उसे भी अस्तित्व परापता नहीं होतार इसलिए यह इंटर डिपेंडेंट है दोनों इस दोनों चीजे क्या है श्रीराँ जा रूप धारिन करेंहीं, और मनुर्म बैला कियमें करदी ओर च्ता हो, 5000 कि न दस्ति की बने की थी तराए राप्त हो चादर ओवन हो चादर ओस्य हो, और श्रीर राप्त, मैं इंसान ऑस्य हो रहाज एतम आतम आते हैं इया वाग यह जो एक में पुछ नहीं बाचतव भाग झातए चौन। भरता में डिशैनल माहा। प्रपरती महा। त्वास प्रौरे टॉब प्रकृती विट पुरुषा देन एवरिधिंग कम्स इंटो एग्जिस्टन्स या दो नीचा सम्मेल मी तेस सांगित लुए जोटले जातात या दो नीचा एकमेकान वा रसनार अस्तित्व जेमा तयार होत तेमा खरे आर्थाना कुट्लियाई गोष्टी चा अस्तित्व आप एकत्री त्यान है अतीशे महत्वाच्छा एकत्री तालैन अंतर कुट्ली घोष्ट जगा मदे एक्जिस्ट हुए अधा प्रकृती आपन सम्झूंघू प्रकृती मन्जे काय सत्व नॉलेज एंड प्लेजर नॉलेज आपने शरीर जे मनत या शरीरा मदे काय काय आसतो जय सत्व प्रोवृत्ती मदे आपले आला नॉलेज मेंत आणि अपले आला प्लेजर देखिल मेंत अनन्द मेंत ती दूसरा है राजस जयेचा मदे मुमेंट आणि पेन होते नॉलेज आणि प्लेजर आपले बुद्धी मत्ते चा मध्यमात सम्झूंग जोपाय काय प्रक्रिया सालते ते विचार प्रक्रिया मुणे नौलेश तायार होता और तैचा मुधूनस अपले ला अनंद प्रफ्त होता बरोबर है यह दिछान गोष्ट आपन पाइली यह सुन्दर गुलावादश फूल पाइली कि वह सुन्दर बगीचा पाइला अनंद कसा मिलेल सा आपले डोलयन नी आपन तो बगीचा पाथो बरोबर आपले यह सेंसेस अथ ते सग्डे शेंसेस का माला लागता आर सुन्दर आये अडि मक्ती प्लेजर मक्तो आनंदाची अनुभूती अपले रोत तै अपन एका ते बगीचा पेलावादश फूप सुन्दर बगीचा हो गोलाबाच की अगुलाप की पांखुडिया, नाजुक है, उन्हें जब हम सपर्ष करते ह들े, तो वो सपर्ष हमें सुख की अनुभूती देता है, तो इस तरह से एक बागीचे में जब हम जाते हैं, तो वहां हमें जो सुन्दर डिखने को मिलता है, फूल खिले हैं और सुन्दर वहां पर हरी भरी घास है, तो वो देखने के बाद में हमारा जो एक सेंस है वो एक्टिवेट हो जाता है, फिर वहां पर पक्षी है उनका आव जो डेवलब होती है वो चौथा सेंस हमारा एक्टिवेट होता है और जो हम छूते हैं किसी चीज को सुन्दर गुलाब की पंखुडियों को हमने छूआ ना जुक सी तो हमारा टच जो है वो एक्टिवेट होगे तो इस माध्यम से ये सब एक्टिवेट होने के बाद में फिर हमारा मस्तिष जो है हमारा अपला मेंदू जो है कि हमारा brain जो है अबर brain जो है अबर brain gives a signal that these are all good things which are felt by the senses. These are all beautiful things which are felt by the senses. And then there is a message that I am feeling very happy. I am feeling, I am just enjoying pleasure. I am sensing the pleasure. मुझे खुशी महसुस हुए यह बहुत अच्छा है तो यह सत्व में आता है दूसरा है राजस अब इस पोजिशन में हम रह नहीं सकते हैं हारदम रह नहीं सकते हैं कि बढ़िया प्लेजर नौलिज प्लेजर नौलिज ऐसा नहीं होता मुवमेंट एंड पेइन मुवमेंट एंड हम लोग हमारा जीवन चलते रहता है फिर कभी खुशी है कभी गम है कभी दुख है कभी कोई एक्सिडेंट है खुशी भी है कहीं खुशी के भी परसंग आते लेकिन दुख के भी आते वो क्यों आते हैं, क्योंकि हम मूवमेंट करते हैं, मूवमेंट क्यों करनी पड़ते हैं, क्योंकि हमारा दिन हम प्राणी मात रहे हैं, हम इंसान है, जीवन जीना है हमें, जैसे आप लोगों को कॉलेज में जाना है, पढ़ना है, फिर नौकरी करनी है, फिर नौकरी करोगे, तो फिरे ट्राफिक में नौकरी की जगह जाना है, पहुचना है, काम करना है, काम का किसी को आनन्द है, किसी को दुख है, तो यह जो moment and pain, उसके साथ में pain भी आता है, बराबर है, किसी एक जगर कर बैठे रहे, आगे चलकर बुद्ध फिलोसफी जब हम देखेंगे, तो वहा कि सब सुख ते उनके आजू बाजू, लेकिन एक दिन महल के बाहर जब निकले और उन्होंने वो शवयात्रा देखी, मृत्यू जाला होता कोणाचा तरी और अनि ते प्रसेशन चल लो तो, शवयात्रा मनता है, अंती मियात्रा चल लिए, अंती डेड़ बाड़ी पहले अ मेरे जीवन में जो चल रहा है, वो साब सुखी सुख है, लेकिन दुख ये भी जीवन का एक बहुत इंपर्टन पार्ट है, बुद्ध फिलोसफी में देखेंगे, काय है मूर सग्या दुखा चू मूर काय है, ये ते गौतम बुद्धन में संगी के लिए, राजस, मूमें और तीसरा जो पार्ट है, वो है तमस, डार्क एंड इग्नॉरन्स, ये भी हमारी जीवन का पार्ट है, इग्नॉरन्स है, पता नहीं है चीजे, और डार्कनेस है, अंधेरा है, नौलिज का अंधेरा है, अब उसको उजागर करना है, किस से? नौलिज से, इंडियन system के बारे में हमें पता नहीं है लेकिन ये वीडियो जो आप तक आ रहे हैं ये जो मैं आपको बता रहा हूँ इससे वो उजाला हो रहा है तो उजाला हो रहा है darkness से, ignorance से, knowledge तक पहुच रहे हैं, लेकिन ये तमस सो सत्व, रजस और तमस, ये तीन factors बहुत important होते हैं, वो प्रकूरती के अंदर आते हैं, तो पुरुष और प्रकूरती के उपर आपको दो मार्क का सवाल पूछा जा सकता है, तो ये आपको लिखना है, multiple choice question में आपको ये लिखा जाएगा कि राजस, सत्व और तमस, ये किस क्या है, मोक्ष ये है कि ये जो self है हमारा ये ignorance से बाहर आकर actual knowledge जब हम में प्राप्त होता है तो प्रकूरती से वो separate होता है जीवन जीने के बाद में जिन्देगी भर हम कुछ ने कुछ प्राप्त करने का प्रयास करते हैं, अब अलग-अलग ज्यादा क्राइम करते हैं, वो भी बढ़ाते रहता है वो भी है, तमस वो भी जिन्दगी का पार्ट है जहां खुशी है, वहां गम है जहां अच्छे लोग है, वहां बुरे लोग है जहां पुलीस है, वहां चोर है तो ये सब जिन्दगी के तरीके होते होर ये जिन्देगे के इनेविटेबल पार्ट्स है अभी भाज्य भागायते जीवनाचे ये अस्तात अच्छ आणि त्यामुने हाँ सेल्फ इग्नोरंस मदून जे मां बाहे रियतो त्यान अंतर त्यारा खरन नौलिज परप्त होते आणि मां प्रकृति पासून मांजे मैटर पासून तो सेपरेट जाला कि त्याला मोक्ष में तो अस अपले ये संख्या दर्शना मदे आणि योग दर्शना मदे सांगीत लेला है संख्या दर्शन मोक्ष हा प्रकुर्ति पासून पुरुष दूर जाले अंतर मंजे मैटर पासून स्पिरिट दूर जाले अंतर शरीरा पासून आत्मा दूर जाले अंतर जो मोक्ष में तो या मोक्षा सथिस्ट सब चाले असा मन्टात ना मोक्ष में मुर्तिव जाले अंतर अपने अढ़िया अ पीया अधर्मांत आण्ये पुझा पद्धति क theor gy racket. bigger speaking अइस आपन जिबा मन्तु सध्गती प्राप्ट in this सद्गति मन्जे ते आत्मयाचा जो प्रवास आये तो पुना मोक्षा परिंत जाला पाईजे आणि तो अतीशे योग्य पद्धती नी जाला पाईजे आस अपले संख्या दर्शना मदे सांगीत ये अपले फिलोसफी मदे सांगीत ये आपन आहिते पाड़तू आपन ट्या पध्धती नी पाड़तू, आपन मुर्त्यु जाले नंतर ची जी विधी आणिये सगर करता सतो ये चे मक्ची भावनाच मुँवात्य है अधा कही जने चे और विश्वास्थे उता कही जने चे और विश्वास्थे उतने पन्हे मात्र मांदने करो लगेल कि तीक पावर है अपन तेला पावर महुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ आत्मा असमानले के लिए तला आपन पावर मनु ओकी योग दर्शना मदे आतला कायस तते आपन पहू स्कूल अपन फिलोसफी फाउंडेट बाए पतंजली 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 नी निर्बाण के लिए योग शास्त्र योग सुत्र तेनी तैयर के लिए अनि मनु अपलेला पतंजली योग विध्या पिठाय तैंचा नावानी ये ते इंघ इतला इंग्लीष मदे योगा असमंटक अपन मारथी मदे किवा हिंदी मदे किवा भारता मदे तेला आपन योग मटल पैज़े योग योग सुत्र योग सुत्र को तो स्कूल अपिलोसफ इसमें जो अंतर है वो अंतर जानने का प्रयास योग दर्शन में भी किया गया emphasis on understanding mind लेकिन इसमें हमारी बुद्धी हमारा जो mind है में दू उसको focus किया गया its various states its cognitive activities उसमें activities किस तरह से होती है and methods to control it उसे control करना control कैसे किया जाए इसके उपर भी ध्यान दिया गया और इसलिए फिर योग शास्त्र में या योगा भ्यास योग ये शब्द है और योगा भ्यास शब्द है तो योगा भ्यास में ये सब सिखाए जाता है meditation और ये सारी जो प्रपधती होती है उससे mind control करना चाहिए क्योंकि सारे चीजों को घुमाने वाला माइंड है पूरी सारी जो कुछ भी हो यहां है और यहां वो सारा सारा चलते रहता है mechanism बहुत mechanism बहुत strong है अभी मैं आपको एक example बता तो ये pen है जैसा ये pen यहां रखा हुआ है मुझे इसको उठाना है क्या process है देखिए process कितनी कठीन है और कितनी complicated है अब यह complicated process है फिर भी यह इतनी fast हो जाते है तो ऐसे कितनी processes हम पूरे दिन में करते रहते है और हमारा brain जोया कभी-कभी कहते है ना थकान में सुझारी मजा दुख ते आया माजा में थकला मिंदू थकला मनजी तेला इतका काम दिले तुम्यानी मनुं शांत जोप जाली बाईया समाधा शांत जोप उडे एना रहा है अपने आप लेगासा में अपन जवा योगशास्त्र शिकु इंटर्डिस्प्लेडरी स्टडीज वर आधारी जवा योगशास्त्र आई तो अब यह आ पको बता रहा था पैन अब यह पन अगर मुझे उठाना तो कितनी प्रोसेस है पहले तो मैं आखे डोड़े तया पैन कड़े पहती तो मग माज में चाम में टेन अबं अपर ताना मला मैला पुना पुना पं सिच चल शला है माा हकट अगर नैसट यह थे नहीं यह थे नहाइक इत्ये नेताना माजे रो पावर लावनेशने, ऊचला उत्तर है। परीन आपला काम करौ तो यहां ब्रेनला कंट्रोल कसा strongest कःछा तो यहां अपन कंट्रोल करने चैन अनकंट्रोलेबल अस्ता पुफुने तात महित नहीं अनिच इतके यता है कि महरील सर शंग थाँ कि अंचंत्रेट करा अंचंत्रेट करता ना भाकिछ विचार था तम अब आधा बरोबर असा होते हैं कि मी जवां हे लेक्च्छ शिका थाँ तुम्हाला था हे शिका था असतन तो मेडिटेशन करता ना मना आत विचार आले नहीं पाई जासते विचारे तो मनुन योग दर्शना मदे या एंफसीस करने ताले मिन्दू वर विचारान वर अनि ते कंट्रोल कसा करे ताले पद्धल बोलने ताले फोकस ओन फिजिकल, साइकोलोजिकल, एंड मोरल स्टेटस माज़ जा खे फिजिकल स्टेटस है माज़ शरीर आहला पाजे ना अनि मडून योगा भ्यास अपलेला अपलेल शरीरा बधल नहीं तर ते मोबाईल पाउन-पाउन, मान खाली गलून, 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 हेंस पोंडिलिस सुरू, 21-22 वर्छा ता पोरगा-पोरगी spondylysis व्यायाम करेचे ते व्यायाम कशा सथी करेचे तो physical activities अपला फिजिक संगला रहला पाईजे शवट परेंत असा मन्टात के अपला शरीर संगला रहला रहला शवट परेंत तर मांसाचा पुंडेवान है समंगला पुंडेवान कैसे थी नहीं तका है तो कंबर दुखते पाड दुखते, मान दुखते हे दुखते, ते दुखते, सार खरड़त रहत छोटे शुटा है वयामदे 21-22 वयामदे डाबेटिज जालेले पोरा पुरी असता stress ये तो ताने तो येला कंट्रोल कसा कराईज़ ये एक है फिसिकल, दूसरा है साइकोलोजिकल और तिसरे ही महत्वास है moral, नहितिक नहितिक ता ही असली पाज़े ना सग्रण अनहितिक करूं चालना जो अनहितिक करतो तो क्रिमिनल असतो नीती मुल्यानीच भागाईचे अपलेला नीती मुल्यानीच अपलेला रहचे है हाई लोका नीती मुल्या पाड़ातास नहीं कसे ही ब्रष्टाचार करता आत उठे वाइट कामा करता लोकाना लुबाडता लोकाना लुटता अशा पद्धती चे करता है नहितिक्ता सोड़लेली असते आमानसास जीवन मोक्षा परेंति जर नेयास जील जापलेला संख्या धर्षन संत ते चामधे नईतिक्ता देखिल बहातव जीते अम्हे योगदर्षण फिसिकल अक्तिविटी जबर फोकास ठता साइकोलोजिकल मक्तिविटी जबर फोकास करता योग दर्शनाचे आठ स्टेप श है, अपले यह आचे एपिसोड मदला हश्यवट सभाग पन फर्क इंट्रेस्टिंग है। योग दर्शनाचे आठ स्टेप से यहां, एक यम, जो फोर्बेरंस कंट्रोल, प्रत्य गोष्ट्य वर कंट्रोल करने। आज हाँ, कंट्रोल भरसपा करदा है, हाज स्करता है एतने कुणा या परीक्षा होई परेंता आता मी बाकिये धासती चे कामों कुछल्यी करने रह माई माजा मोबाइल मी, कमि अप्रेल यास्ति जास्त मोबाइल आटास मोबाईलायय गों सब्कोर Mayak कि माज़ा मोबाईल माज़ी इक है तूल है की Mina미ा स्क्रिन टाइम पूल्वाक्रkek , इतका मोबाईल पहला अटोर आटास सहातास पानेटास आपले अक बाधिव मोबाईल on the दूसरा है नियम, observance, positive command, नियम आये। एक आधी घुष्ट कंटिनियूस करेजी। साथ वस्ता इंडियन नॉलेज सिस्टीम चा अब्यास करेजा मुझे करेजा। कई जलतरी करेजा। कई जलतरी करेजा। जलतरी करेजा जलतरी करें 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 नियम, योग शास्त्रा मदला महत्वाचा दे, योग दर्शना मदला महत्वाचा भागए, आसन, फिजिकल फिटनेस, मित्रान्यों अतीशे महत्वाचा है, आपले गावा मदी जी उन्च टेक्डी है, जी अनेक गावन मदी आता, तुमी इता सगे अमरवती विद्धय पिट दम लगतो, धाप लगते, कास होतो, करण आपन फिजिकल फिटनेस ठेव लेला नहीं है, कार्डियो वस्कुलर फिजिकल फिटनेस मन्टा तेला, आपले रुदय चंगलर आले पाईजे, आपले फुपुशा चंगलर आले पाईजे, कोरोना मदे तेस लोगो गेले, तेला पर चब्द होता कुंटा, को मॉर्बीडिटीज, को मॉर्बीडिटीज मन्जे का है, जनना ब्लड प्रेशर है, जनना कुटे डाइबेटीस है, कुटे श्वासा सात्रास है, कुटे अमू का है, कुटे अमू का है, कुटे अदमू का है, ये सगे लोगो कोरोना मदे जास्त थो आपन योगा साधना फिजिकल फिटनेस ठेवत नाइ अपन तू कराईजा मंदला तो कहीं लोग भते जिम मदे आतफर होगा सार दियु जिम कराईजा, बादी बादी बनाके वो सब भता करेशा, अन्दंतर मुषूर देचा तेचर प्रेक्षा साधे साधे physical fitness जडिसा गारोच । मित्रांनों महित्रिम्रे अतीशे महत्वाज है अतीशे महत्वाज है काहीं महित्रिन arrangements प्रेक्षा फिजिकल भीटनेस भ look, बार्व अठीड रचुरस्ति टेस्स माघृच्तें, को आजा कॉलेज मदी टैंच जिमा मेडिकल केल जात तो हमोगलोबिन आठ अनी नू असतो फक्त जे बारा अनी तेरा सेल पाईजी असा ही बरोबर नहीं तेचा साथी मनून योग दर्शना अभ्यास कैसा साथी करें से तुम्ही जे प्रश्न विचारता ना दोन मारकाता प्रश प्रश्न तो यह तील तुम्ही सोडवाली चाना नौलेज अनी इंस्पीरेशन में अपलेला अभ्यास काय केल पाईजे करसकेल पाईजे अनी कोणी सांगित लाए अपले अस देशा आतले पुरातन लोकानी सांगित लेलाए अपले अस देशा मते सांग उन्टेवलेला है यह ता जग आएकून रहेला योगदर्शन अचा अभ्यास अतले विद्ध्यपिठा मते सुरू जाला अपले विद्ध्यपिठा मते आत्ता सुरू जालेला पने अपलेला शिकला पाईजे आसना वेगवेगड़ा आसनास थात ओ किती मोठा भाग है मैंजे इस पंडेलेसि आसना के लिए नंतर योगदर्शन अपले जाता अनेक आजार बरे होता अडि मग त्या डॉक्तर कड़ेजन प्रचंड पैसे देऊन खर्च करने ची गरस पड़त नहीं आसना ओके देन प्रानायाम ब्रेत कंट्रोल महत्वाचा है मग ते प्रानायाम करने श्वास रोखने aware को ख्मलबाराइवारती मतो श्वास कसा गयाचा कसा सोडायाचा कशा पद्वतिमी रोखायचा ते е भ्रामरी चास्त है ये जगे प्रानाय प्रानाय प्रानायमा चे प्रानाय माचे अधुध परिना में मनुन जगातले लूक्त करेशल लागले जागतिक्तक पातली वर योगा ब्यास का करता है तो लोग कारेंट तेचे पॉजिटिव इफेक्ट दिशाल लागे यह योगदर्शना मदे सांगीत लेला है यह स्टेप सेथ आठ स्टेप सेथ तेचा अंतर प्रत्यार्था प्रत्याहरा विड्रॉइंग कॉगनिटिव सेंसेस प्रम सब्जेक्स कोगनिटिव सेंसेस बाजुला करने त्यला प्रत्याहरा धारणा चेंटिव इफbahnाप उनकलिे उसमेदा विचाहर पंतनिitel्याना मेंटास कुगे विचाहर करेंचा जो परिंत तुम्ही विचार करनार नहीं तो परिंत तुम्हाला हे समझदार नहीं यहाला Contemplation कारण हे यह कई बेचा पाड़ा पाटके लाणी बेख बेदुनी चार बेटरिकसा हे मतल आणी जाला असा नहीं है यह चा मधी विचार है तुम्हाला यहाचा विचार करना Contemplation करना जाला धारणा असा मंटतते करना है ध्यान Absorption Fixing Mind ध्यान करतातना Meditation करतातना एकाद यह गोश्ट्य कोड़े मेंडबत्ति वर आपला लक्षा Kendrit करून Concentration करने जा परेतना Concentration असा होत नहीं Moral सरन से लेक्चर सुरू अस्तानी मां तेचा मादे तु बेट्टे का तु आली का तु गेली का तु आला का तु गेला का असा विचार लेचात गरज नहीं तेची Concentration अपन कशा से बेट्टा अथिया अटे साडे साथ Moral सर आपले ला Indian Knowledge System शेखो तु आते साथे साथे समस्दा मिचार केगा मित्र महित्रीनी सिनेमा जेवन खावन सब्गा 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 करूंत पाएक दा तुम्हाला थाफाइदा हुए आणी तजा फायदा आसा है कि आजे मी सांगता है आथा काये होते हैं आथा जर कॉंसेंट्रेशन नसे फोकस नसे तापले अलाए पुना-पुना वात्या वाच वाच वालागता पुना-पुना समझन ग वालागता पन्फोकस अरशेल एक हर दाता सपूर्ण लक्षदे उन च आणी शेवट चाहे समाधी, state of oneness, पूर्ण एकत्रित होने, एक होने, जी गोष्ट करतो है त्या गोष्टी मदे समपूर्ण पने समर्पट, समपूर्ण समर्पट, समाधी वस्ता यला खूब वेलाकतो, समाधी वस्ते साथी फार प्रेत्न कराईव लगतात, आयुष्य दिले लेत रुष्टी में समाधी वस्ता यले साथी, पन आपलेला मत्र है सम्झूर्ण जीतला, तो कि आपने अचा अर्थ असा कड़ू शुक्त, अच्छा कड़ा मत्या अर्थ कसा कड़ता ही ला अपलेला, मितोस तुम्हाला सम्झूर्ण सांगितला, या अठे स्टेप मत्या, कि कंट्रोल करता हला पाजी गुष्टी, बगा, कि योग दर्शना, तो हजारो वर्षा पूर्वी सांगितला, तो आज ही रिलेवंट है, एक मिसा वैशत्का मदे देखिल तुम्हा माजा कामात पड़ता है, जर अपले अईश्या मदे सक्सेस्पूल भाइचा सेल, तो सक्सेस्पूल होने सटी है, आच स्टेप्स महत बाचा है, जानी माजा जीवनाचा आधार बनेला, कामा पड़ता है, पॉजिटिव कमांड मा देता है, तो बेलकुल असकासा, असकासा होता है, अपले कमांड काशा सतत, जाओ देनाथा, तो चार एपिसोड पाइले, अपने अपार समझग नाए, जाओदे पाच्वाइपिसोड काशला पाइचा, पुर्चा जाओ देना तो सोड़ूं देना पाऊ ना नोट्स भीज आले ते वाच्छुन ग्यून निगेटिव कमांड अपला मन देत रहता निया अपले आला ते 100 वट्ट मणुन आपना एकत रहतो अपने एक्सेप्ट करतो सोपो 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 सोईच त्रास नहीं दाला भाजे जासत अशा पद्दती नहीं आपन मागतो कमांड पॉजिटिव देता रहा भाजे कि वावा अशा नहीं है तो बिल्कुल है नार तीस मारकाज अपरास अशेल तरी देखिल में अभ्यास पुरुण करीं करें तो माला सम्जून गया से उदे नोकरी में तन यह सगया घुश्टी तो माला फाइदा होना रहा है कंट्रोल पॉजिटिव कमांड फिजिकल फिटनेस बिल्कुल उटला पाईजे सकाई चार किलोमेटर फिराला गेला सपाईजे कंपल शरी असका समतने बिल्कुल दमते अपन माला माजी कमांड काय में थे निगेटिव कमांड जोपना था जाओ दे ना मोरिल सर संगतिल के अपन एक मन सांगत असता प्लेल निगेटिव कमांड तीज अपना एक तो गना फिल्कुल उट अपन पोजिटिव कमांड जिडिल पाईजे बिल्कुल उट असकासा ने फिजिकल फिटनेस रहला पाईजे जाली तुझी साथ आठास जोप लाग्ते जाली तुझी अकरा आपले रुदया चांगल रहाता है नहीं तो रुदया चे रोग होता है आणि आजकाल ता नवीन सर्वेज मदे stress आणि ये सगल वड़ेल लागलेला है वह वर्षे 25 ते वह वर्षे 25 ते वह वर्षे 25 ते वह वटामदे प्रत्यहरा विद्रॉइंग कॉग्निटिव सेंसे धारणा continuous contemplation विचार करने अता continuous serious रहाचा काम महुरिल सरांधिया विशेश कोल गंभीर रहाचा काम मस्ता आसत रहाचा मजाकरत रहाची पंड अपले जीवनाचा टार्गेट इठेवाचा नंटे टार्गेट चा विचार कर पाइजे काहितरी कुट्ले तरी पोजीशन ला जाता आला पाइजे पईशेबीशे कमा अताले बाजे अपले पायर उबर आला पाइजे नहीं तो संकतानी नर लोकाना काय करता था कुरूना दरहालु काईशन ने वनार असनी जाला अधिया तो अलार्म डुके मदे काहें इनोग फोसा करती पोसगे चाराइब पूसा है आणि श्यवट चा भागा मदे आपन तेपाऊ तेमों या सग्या एपीसोड मदे आपन संख्या दर्शन आणि योगा दर्शन सिकलो ये सग्या भाग जी आए ते पाचवया टॉपिक मदे होती इथे आपला पाचवया टॉपिक समतो है पुडशा जो टॉपिक है तो है नॉन वेदिक फिलोसोफिकल सिस्टीम इत परिंत आपन सग्ये वेदिक फिलोसोफी शिकलो ये सग्या वेदा चा मदे जीत वेद जी आए तेटले तेट रुगवेद नो थाड़ आए ते कि प्राच सार्च सार्च साथ असा-नॉन भुद्धा में इंपोर्त ऑपिदा के ले वेदा सक्याир ने वेदां जी इत पागर्त मम्त इद अश्त आत्मक्तर विधांग के उडिक अश्त ये उपनिशुद सांख्या शास्तर सेीज संख्या दर्शन पाइल रो त्यांतर योग दर्शन पाइल रो हे सग्ड़ चा सग्ड़ वेधिक कॉर्पस मधी एता वेधिक स्कूल अफिलोसफी मधी एता इथे आपला इंडियन नौलेज सिस्टीम मधला वेधान संबंधी चा कि मा वेधिक स्ट्रक्चर संबल है इत्वोन आता पुढ़े आता पुढ़े पुना एतले भाग एती लगज पण आता मातर आपन कही जा पाहना रो त्या नौन वेधिक फिलोसफीकल शिस्टीम से मैंने वेधान पे क्षय बेग़े नौन वेधिक फिलोसफीकल सिस्टीम से कहलाते हैं बहुत महत्वपुर्ण है उनका भी भहत महत्वता और हमारे देश के पूरी संस्कृतिक रचना में जैन धर्म और बहुत बड़ा हाथ है बहुत बड़ा योगदान है तो इसलिए योगिक फिलोसोफी का वैदिक फिलोसोफी का हमने सब देखा उसके बाद में अब ये नॉन वैदिक फिलोसोफिकल सिस्टीम सम देखेंगे फिर से आपको बताना है सारे सोशल मीडिया स्टेटस पे मैं अविलेबल हूँ यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेस्बुक, लिंक्डिन, थ्रेड्स और वाटसाप इस पे सबस्क्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को भी बोलिए इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए ताकि महाँ पर भी मैं आपसे मिल पाओ तो वो अच्छा जो लगता है वो उसमें कनवर्ट कर दीजिए और इस तरह से हम लोग आज हमारा टॉपिक पाच खतम हो जाएगा टॉपिक छे में नॉन वेडिक फिलोसोफिकल सिस्टिम पढ़ने के लिए हम फिर से मिलेगे तक यू सो मुझ बाई टाटा तक चेर थैंक यू